नमस्कार दोस्तों, study for all agriculture competitive exam में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि आने वाले एग्जामों के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। TGT हुआ, पीजीटी का एग्जाम होने वाला है, या एमपी रूरल वैकेंसी आई हुई है एमपी में, तो वहाँ पे रूरल ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी का पोस्ट के लिए, तो वहाँ पे Agriculture से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टोटल सौ क्वेश्चन Agriculture से रहेंगे, तो उन्हीं के को हम इस वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं जो कि सॉल्व करेंगे, जो कि आने वाले एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है। जिन्होंने अभी तक टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है वो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम टेलीग्राम का लिंक दे देंगे और व्हाट्सअप नंबर दे देंगे। अगर कोई भी लोग एमएससी एंट्रेंस एग्जाम और या TGT PGT का प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। पहले हम देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन। तो जो भी लोग TGT PGT या एमएससी एंट्रेंस एग्जाम के प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो वो लोग इस दिए गए नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। नंबर है बहत्तर तैंतीस बयासी तीस उनतालीस पे आप व्हाट्सअप मैसेज करके वहाँ से इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं क्लास ज्वाइन करने के बारे में। डेली आपको लाइव क्लासेज होंगी, प्लस उसका रिकॉर्डेड वीडियो मिलेगा, प्लस टेस्ट जो है वो बीच बीच में सब्जेक्ट वाइज होता रहेगा। तो आप लोग जिनको भी TGT PGT और एमएससी एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन करना है, TGT PGT का नया बैच स्टार्ट हुआ है तो वो बैच नया वाला ज्वाइन कर सकते हैं, या जो भी एमएससी एंट्रेंस का बैच ज्वाइन करना चाहते हैं वो जुलाई से बैच चल रहा है तो वहाँ से उनको जो भी लेक्चर अभी हो चुके हैं हंड्रेड प्लस, तो वो सब रिकॉर्डेड वीडियो आपको मिल जाएगा, प्लस जो डेली लाइव क्लासेज होंगी वो भी आपको मिलता रहेगा। टेस्ट जो है वो ग्रुप में होगा, आपको एक टेलीग्राम ग्रुप में आपको ऐड कर दीजिएगा, वहाँ से आपको मिलता रहेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, red delicious is a variety of, तीन में से बताना है आपको रेड डेलिशियस किसकी वैरायटी है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, एप्पल, गुआवा, मैंगो, पपाया। तीन में सही ऑप्शन जो होगा वो आप कमेंट करके बताइए। तो इसमें सही ऑप्शन जो है वो रेड डेलिशियस वैरायटी जो है वो एप्पल की वैरायटी है। तो ये आपको याद रखना है, Competitive Exam में पूछा जाता है रेड डेलिशियस वैरायटी किसकी है, तो वो है एप्पल का। अगला क्वेश्चन है, the ratio between marketable crop yield and water use in evapotranspiration is known as. चार ऑप्शन दिए गए हैं, ए है वाटर यूज एफिशिएंसी, बी है कंजप्टिव यूज एफिशिएंसी, सी है field water use efficiency and D है इकोनॉमिक इरिगेशन एफिशिएंसी। इसमें सही ऑप्शन जो होगा वो होगा A water use efficiency, the ratio between marketable crop yield and water use in transpiration is known as water use efficiency. अगला क्वेश्चन है the green revolution is a mainly been successfully for, चार ऑप्शन दिए गए हैं तो इनमें से बताना है किस क्रॉप में ग्रीन रिवोल्यूशन जो है वो सक्सेसफुली उस सेक्टर में ग्रोथ ज़्यादा हुआ था। ए है राइस, बी है व्हीट, सी है मेज एंड डी है ग्राम। इसमें सही ऑप्शन जो है वो बी है, व्हीट जो है वो ग्रीन रिवोल्यूशन में सबसे ज़्यादा उसके उपज में जो है वो वृद्धि हुई। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, the number of essential mineral elements of plant is, A है बीस, बी है सोलह, सी है तेरह और डी है चौबीस। तो इसमें सही ऑप्शन जो होगा the number of essential mineral elements जो है वो टोटल जो है वो सोलह है, कहीं कहीं पे सत्रह भी दिया रहता है, अगर सोलह ऑप्शन नहीं है तो ये सत्रह जो होगा वो राइट आंसर होगा। इसेंशियल आवश्यक मिनरल जो है वो सोलह पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है damping stage of potato tuber moth is, A है लार्वा, बी है एडल्ट, सी है प्यूपा, डी है ऑल ऑफ दिस. इसमें में से आपको बताना है डैमेजिंग स्टेज पोटैटो में ट्यूबर मोथ का कौन सा होता है। ए है larva, B adult, C pupa, D है ऑल ऑफ दीज. तो इसमें सही ऑप्शन जो होगा वो होगा लार्वा स्टेज जो है वो पोटैटो में डैमेजिंग स्टेज है ट्यूबर मोथ का, तो सही आंसर जो होगा वो लार्वा। अगला क्वेश्चन है vinegar content percent acetic acid, A है दस परसेंट, बी है पाँच परसेंट, सी है बीस परसेंट, डी है पंद्रह परसेंट। इसमें सही ऑप्शन जो होगा वो डी पंद्रह परसेंट जो है वो एसिटिक एसिड जो है वो पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है botanically pineapple is a, A है पोम, बी है बेरी, सी है बलुस्टर, सी है सोरोसिस। तो इनमें में से आपको बताना है बॉटनिकली पाइनएप्पल को हम किस नाम से जानते हैं। तो राइट आंसर इसमें होगा सी, सोरोसिस टाइप का पाइनएप्पल फ्रूट जो है वो होता है, बॉटनिकली जो से इसे हम सोरोसिस कहते हैं। अगला क्वेश्चन है which of the following is a glyceride, A है कोकोनट, बी है केरोसिन ऑयल, सी है इसेंशियल ऑयल, डी है केटाकोल। इसमें सही ऑप्शन जो होगा वो होगा डी, केटाकोल जो है वो ग्लिसराइड फॉर्म में पाया जाता है। तो राइट आंसर जो होगा वो डी होगा। अगला क्वेश्चन है Prabhat is a an early short duration variety of किसकी है?
वैरायटी जो है वो प्रभात जो है अर्ली शॉर्ट ड्यूरेशन की वैरायटी किसकी है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, ग्रीन ग्राम, बी है ब्लैक ग्राम, सी है रेड ग्राम, डी है ग्राम। तो इसमें सही ऑप्शन जो होगा वो सी ऑप्शन रेड ग्राम जो है वो प्रभात की, प्रभात जो है वो रेड ग्राम की वैरायटी है। तो ये आपको याद रखना है, Prabhat is a famous variety of short duration variety, तो वो है रेड ग्राम केजानस केजान का। अगला क्वेश्चन है, rice and wheat has how many stamens? A है थ्री थ्री, बी है सिक्स सिक्स, सी है थ्री सी एंड डी है सिक्स थ्री। तो इसमें सही ऑप्शन जो होगा वो होगा ए, थ्री थ्री जो है स्टेमिनस जो है वो राइस एंड व्हीट में जो है वो पाए जाते हैं। तो राइट आंसर होगा ए। अगला क्वेश्चन है, greening of potato result in, A है increasing in nutritional quality, B है decrease in nutrition quality, C है increasing in disease resistant, D है डिक्रीज इन डिजीज रेसिस्टेंट। तो इसमें सही ऑप्शन जो होगा वो होगा B, decreasing in nutrition quality. Potato greening होने पर जो है वो पोटैटो का डिक्रीज न्यूट्रिशन क्वालिटी जो है वो डिक्रीज कर जाता है। तो राइट आंसर बी। अगला क्वेश्चन है, damaging damping off disease of vegetable nursery can be controlled by, A है सोलराइजेशन, बी है mixing of fungicide in soil, C है सीड ट्रीटमेंट, डी है ऑल ऑफ these. तो इसमें सही ऑप्शन जो होगा वो डी होगा, ऑल ऑफ these जो है वो damaging off stage of vegetable nursery में जो है वो डैमेजिंग ऑफ जो होता है वो कंट्रोल करने के लिए हम सीड ट्रीटमेंट करते हैं, मिक्सिंग ऑफ फंगिसाइड का प्रयोग करते हैं और सोलराइजेशन जो है ये प्रैक्टिसेज करते हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे जो कि Competitive Exam के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। टेलीग्राम ग्रुप का हम लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, तो टेलीग्राम में डेली क्वेश्चन शेयर होते रहते हैं, तो वहाँ से आपको ज्वाइन करके वहाँ से क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं और लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन जो है वो टेलीग्राम ग्रुप में मिलता रहता है। जिन्हें भी लाइव क्लासेस जो ज्वाइन करना है तो वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। ये कुछ क्वेश्चन है, उनका आंसर आपको टेलीग्राम कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। पहला है soil fertility and fertilizer was written by, soil fertility and fertilizer book है वो किसने लिखा था? चार ऑप्शन दिए गए हैं, एन सी ब्रैडी, सी है टिसडेल इट एल, डी है एम एम रॉय, डी है नॉन ऑफ these. तो इसका आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगला है who gave the statement water was sole nutrition of plant? A है रॉबर्ट बोयली, बी है रेट्रो the John Woodward, J R Glover and J B Helmont. तो इसमें से आपको बताना है। अगला क्वेश्चन है horse hoeing husbandry was written by, A है लीबेग, बी है आर्थर यंग, बी है बेकर, सी है जेथ्रो टुल। तीन तीनों क्वेश्चनों का आपको आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। इसका आंसर जो है वो हम नेक्स्ट वीडियो में आपको देंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।